जय shanidev. दर्शकों, मंगल मेरे भाई के रिश्ते का द्योतक है, मंगल मेरा पराक्रम है, मंगल मेरी आत्मविश्वास की शक्ति है, मंगल मेरा आत्मसम्मान है, मंगल मेरी प्रॉपर्टी है, मंगल मेरा रक्त का प्रवाह है। मंगल है तो मेरा रक्त अच्छा है, मेरे बाजुओं की ताकत है, मेरे कंधों में ऊर्जा है। तो यदि इसमें किसी प्रकार की कोई तकलीफ हो रही है, आपको पराक्रम का रिजल्ट नहीं मिल रहा है, भाई से दुश्मनी हो गई है, आपकी प्रॉपर्टी खतरे में आ गई है, तो आपको करने होंगे मंगल शांति के उपाय। यदि बार बार चोट लग रही है और ऑपरेशन की तरफ जाना पड़ रहा है तो करने होंगे मंगल के उपाय। भाई को सम्मान देने से, भाई की इज्जत करने से, भाई को माफ़ कर देने से, भाई के ऊपर खर्चा कर देने से, उसकी परवरिश करने से मंगल देवता का कष्ट दूर होगा और मंगल देवता बलवान बनेंगे। मंगल से संबंधित जितनी भी परेशानियां हैं आपकी दूर हो जाएंगी और विजयी भवा का आशीर्वाद मंगल देवता देंगे। इसी तरीके से यदि हम इलाज की बात करें, मंगल से संबंधित जो मैंने आपको कष्ट बताए, परेशानियां बताएं, उससे संबंधित यदि हम इलाज की बात करें तो एक बहुत सरल और एक छोटा सा उपाय है और इलाज है। केसरिया रंग आप सब जानते हैं, वो मंगल का कलर होता है। सिंदूर भी आप सब जानते हैं, वो भी मंगल का होता है। आपको परमानेंट सिंदूर का टीका लगाना चाहिए। हृदय पर भी सिंदूर का टीका लगाइए, माथे पर भी सिंदूर का टीका लगाइए। केसरिया वस्त्र का ज़्यादा यूज कीजिए, उसकी ऊर्जा में रहने की कोशिश कीजिए। चाहे आप, आप मुख्य कपड़ों के अंदर पहनिए उस वस्त्र को, चाहे आप नाइट ड्रेस बनाइए और चाहे आप मुख्य कलर बनाइए, पर कुल मिलाकर यह है कि उस कलर की ऊर्जा आपकी बॉडी की डिमांड है। खाने पीने में छुआरे का, जिसे हम खारिक भी कहते हैं मराठी भाषा में, पिंड खजूर जिसका शुद्ध नाम है खजूर, इसका इस्तेमाल रोज रोज कीजिए तो आप चाहेंगे, देखेंगे, जो भी आपकी तकलीफ को दूर करने की आपकी तमन्ना होगी वो तकलीफ आपकी दूर हो जाएगी।
हम आते हैं बुध की बात पर। बुध से संबंधित सम, वाणी और व्यापार है। आपके गले से संबंधित तकलीफें हैं। यदि इससे संबंधित कोई तकलीफ है और वाणी और व्यापार से रिलेटेड कोई परेशानी चल रही है, व्यापार बिल्कुल ख़त्म हो रहा है, आपकी वाणी बिगड़ रही है, वाणी से संबंधित कोई दोष बन चुका है, फिर को आप तो कीजिए बुध का काम। बुध रिश्तों में बहन है, बेटी है और बुआ है। आपका बुध खराब है, ये प्रमाणित कर रहा है बुआ का बिगड़ा हुआ रिश्ता, बेटी से बिगड़ा हुआ रिश्ता या बहन से बिगड़ा हुआ रिश्ता। फिर कितने उपाय करेंगे, कोई लाभ नहीं मिलेगा। बुध शांति का आधार यह रिश्ता है। यदि आपने बेटी को सम्मान दिया, आपने यदि बुआ की इज्जत की, आपने यदि देखा कि मुझे किसी भी तरीके से बहन से निभाना है, बहन मुझे निभाए या न निभाए, क्या फ़र्क पड़ता है। बहन नहीं निभाएगी तो मंगल उसका कमज़ोर होगा, पर बहन से आप नहीं निभाएंगे तो बुध आपका रूठेगा। आप अपने ग्रहों को मत रूठने दीजिए। अपना निर्माण संसार की सबसे बड़ी सेवा है। पहली आप ड्यूटी अपने निर्माण की निभाइए। इसलिए यदि आपको बुध का सारा प्रॉब्लम सॉल्व करना है तो आप अपने किसी भी बहाने को खोजकर बहन, बेटी और बुआ का सम्मान कीजिए। उनकी खुशियों में आपके बुध की ताकत छुपी है। इलाज के रूप में हरियाली में ज़्यादा रहिए। हरियाली के वातावरण आपके लिए उपहार बने, इलाज बने। कहीं कहीं पौधे और गमलों, गमले आपके आसपास बने रहें। जहाँ गार्डन बगीचे हैं वहाँ पर रहकर काम करें, वहाँ का सेवन ज़्यादा करें। ये ट्रीटमेंट है, ये हरियाली आपकी बुध की ताकत है। आइए गुरु की बात करें। गुरु बृहस्पति देवता का संबंध तो बड़ा विशाल है। यदि गुरु रूठे हैं, गुरु यदि आपके नीच के हैं, गुरु यदि आपके षष्ठम अष्टम द्वादश हैं, गुरु यदि आपके षष्ठमेश अष्टमी द्वादशेश हैं, तो गुरु का उपाय कीजिए। और गुरु का उपाय करने के लिए सबसे अच्छा दिन गुरुवार का है। कहते हैं हरि रूठे गुरु ठौर है, गुरु रूठे नहीं ठौर। तो इसलिए आप गुरु को रूठने मत दीजिए। आप गुरु का सम्मान कीजिए। गुरु का सम्मान है ब्राह्मण का सम्मान करने पर, गुरु का सम्मान है सदगुरु का सम्मान करने पर, गुरु का सम्मान है साधु संतों का मान करने पर। आप गुरु की शक्ति बढ़ा सकते हैं। किसी धर्म क्षेत्र में समय दान और श्रम दान और अंशदान कर कर आप गुरु का बल बढ़ा सकते हैं, सत्संग करवाकर और सत्संग सुनकर और सत्संग का प्रचार करके, आध्यात्म के मार्ग पर चलकर। देखिए तो सही कितना गुरु बल बढ़ेगा आपका। और जैसे जैसे गुरु बल बढ़ेगा आपकी पीड़ा का निदान होता चला जाएगा। जो काम नहीं हो रहे हैं वो गुरु कृपा से होने प्रारंभ कर लेंगे।
इसी तरीके से बहुत सारे उपाय हैं अलग अलग प्रकार के, शुक्र से भी हैं, शनि से भी हैं, राहु से भी हैं, केतु से भी हैं। मैं सिर्फ टिप्स छोड़ देती हूँ आपको, ये सारे उपाय इतना विस्तृत बताना मुश्किल है। यदि हम सही मायने में शुक्र का उपाय करना चाहते हैं और आप शादीशुदा हैं तो आपकी पत्नी आपके लिए और पत्नी के लिए पति शुक्र का स्वरूप है। दोनों के रिश्तों में निभाना अब आपकी ड्यूटी है। यदि पत्नी आपसे नाराज है तो शुक्र आपसे रूठा है, पति आपसे शिकायत करते हैं तो शुक्र आपका खराब हुआ है। और शुक्र यदि खराब है तो ऐश्वर्य रूठ जाएगा, घर की सारी व्यवस्था रूठ जाएगी, लक्ष्मी रूठ जाएगी और बहुत सारी जो चीज़ें शुक्र से संबंधित हमें मिलती हैं हमारे रिश्तों में गृहस्थी को निभाने के लिए, वो नहीं पूरा हो पाएंगी। इसलिए पति को पत्नी का और पत्नी को पति का सम्मान करना शुक्र देवता के लिए बहुत ज़रूरी है। शुक्र को बलवान कीजिए। shanidev के लिए जो दीनहीन लाचार हैं, जो मजबूर हैं, जो गरीब हैं, जहाँ पर उनकी मदद करने के लिए कोई नहीं है, उनके लिए आप मददगार बने, उनकी सेवा में आपका ध्यान रहे, वक्त पर उनका साथ दें, तो निश्चित मानिए कि आप shanidev जी जरूर प्रसन्न होंगे। shanidev यह नहीं कहते कि shanimandir में जाकर आप बहुत सारा दान पुण्य करें और बहुत सारे पंडित जी वहाँ पर मंदिर में हों, उनको उपहार दिया जाए, उससे बहुत प्रसन्न होने वाले नहीं हैं। मैं तो यहाँ तक कहती हूँ, जब मेरे शनि की bhagwat कथाएं या सत्संग होते हैं तब मैं कहती हूँ कोई मत दीजिए मुझे उपहार, कोई मत लाइए मेरे लिए गिफ्ट। किसी प्रकार का किसी भी उपहार या गिफ्ट vibhashriji को देने से या shanisadhika को देने से shanidev अति प्रसन्न होंगे, ऐसा होने वाला नहीं है। पर यही चीज़ यदि आप किसी ज़रूरतमंद के लिए करते हैं, किसी गरीब के लिए, किसी बहुत ऐसे खास के लिए जिसको इसकी आवश्यकता है, तो वो निश्चित रूप से शनि पीड़ा निदान बनेगा। जिसके, जिसका पेट भरा है उसको देंगे तो निश्चित रूप से वो उतना लाभ नहीं मिलेगा। राहु की शांति के लिए पुराने कबाड़े को निकालिए और ज़रूरतमंद को दान कर दीजिए, राहु की शांति का लाभ उठाइए। और केतु की शांति के लिए मैं बार-बार कहती हूँ, हर साल वस्त्र बदलिए और हर साल अपने कोई भी अच्छे वस्त्र किसी ज़रूरतमंद किन्नर को दान कीजिए, या फिर किसी ऐसे समुदाय को दान कीजिए जहाँ सब प्रकार के लोग का एक अनाथालय हो, सब प्रकार के छोटे बड़े बच्चे बड़े बूढ़े सब प्रकार के लोग हों, जहाँ पर एक गरीबों को अनाथालय के रूप में या गरीबों की सेवा के रूप में देखा जाता है, तो गरीबों की सेवा के लिए वो आपका किया गया दान काम आ जाए।